आज के लेक्चर में हम जो चीज़ देखने वाले हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। पिछले लेक्चर तक हमने ऑर्गेनाइजेशन को समझा था, ऑर्गेनाइजेशन को समझने के बाद उसके बेसिस भी देख ली। अब जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आता है, जो हमारे सिलेबस में दिया हुआ है, वो है प्रिंसिपल्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, मतलब संगठन के सिद्धांत। अब संगठन के सिद्धांत क्या-क्या होते हैं और क्यों इनको बनाया गया है, हम इस चीज़ को देखने वाले हैं। तो एल डी वाइट कहते हैं valid principles are those rules of conduct which are universally accepted due to extensive experience. बहुत ज़्यादा उनको व्यापक क्षेत्र पर उनका एक्सपीरियंस होने के कारण को यूज़ किया गया था, तो वो वैलिड प्रिंसिपल्स हैं जिनको यूज़ किया जाता है। अब बोला जाए, अब सवाल ये आता है कि क्यों इनको यूज़ करें, वाई वी नीड प्रिंसिपल्स। तो सिस्टमेटिक फंक्शनिंग हो, रूल्स रेगुलेशन प्रॉपर हो, प्रोसीजर स्मूथ हो, तो इससे ही समझ में आ गया। तो ये प्रिंसिपल कहाँ काम होंगे, फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन में, इनफॉर्मल में तो काम होंगे नहीं। तो कौन-कौन से होते हैं वो देखते हैं इस लेक्चर में। क्या-क्या सिद्धांत हैं। वो पहला है Hierarchy, जिसे हिंदी में बोला जाता है पद सोपान, कौन से पद पर कौन बैठा है। यूनिटी ऑफ कमांड मतलब नियंत्रण का क्षेत्र, ये स्पैन ऑफ कंट्रोल हो गया। यूनिटी ऑफ कमांड हो जाता है आदेश की एकता। तो यूनिटी ऑफ कमांड हो गई, Hierarchy हो गई और स्पैन ऑफ कंट्रोल, ये हमारे प्रिंसिपल और यही हमारे सिलेबस पे दिए हुए हैं। तो आज के लेक्चर में हम फोकस करने वाले हैं Hierarchy. तो शुरू करते हैं Hierarchy को। Hierarchy का मतलब ही आपको समझ में आ गया होगा, एक्स के नीचे वाई के नीचे जेड, एक Hierarchy बनी होती है ना, एक सिस्टमेटिक अरेंजमेंट को ही Hierarchy कहा जाता है। तो जनरल टर्म में Hierarchy क्या है, the term means the rule और control of higher over the lower, ऊपर वाले का नीचे ओवर पर नियंत्रण Hierarchy कहलाता है। लेकिन ऐसे तो डेफिनेशन हम लिखेंगे नहीं, हमको अगर थ्री मार्कर में डेफिनेशन आ गई तो हमको तो थिंकर को पुटअप करना पड़ेगा। तो जेडी मेलेट कहते हैं it is a method which combines the efforts of various people. आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक ट्रायंगल मेथड समझा देता हूँ, जो पिरामिडिकल स्ट्रक्चर जो होता है, जहाँ पे हायर अथॉरिटी होती है, फिर उसके पीछे नीचे वाली आती है, फिर उसके नीचे और नीचे वाली आती जाती है, इस तरीके से पूरी Hierarchy हमारी अरेंज होती है। तो ये Hierarchy का एक लाइव एग्जांपल आपको मैंने बता दिया, जैसे डीजीपी हो गया, फिर आईजीपी हो जाता है, फिर बेचारा तहसीलदार तक, मतलब कांस्टेबल तक हम पहुंचते जाते हैं। तो ये Hierarchy होती है। फिर Earl Latham, E A R L, Earl Latham साहब क्या बोलते हैं, it is a well planned arrangement of high and bottom position which extend from bottom to up. नीचे से ऊपर तक जो एक्सटेंड, एक्सटेंशन होता है और लिंक्ड होते हैं लोगों का, उसको कहा गया है, अर्ल बाथम ने इसको Hierarchy की संज्ञा दी है। मूनी और राइले इसको कहते हैं scalar process. Means it hierarchy refers to, hierarchy refers to multi-layered organization which consists of several hierarchically linked levels in subordinate chain.
वही बात ऊपर वाले नीचे वाले और उनके कॉम्बिनेशंस की बात कही है, बस डेफिनेशन को एक्सटेंड कर दी है। तो नंबर फैच करने के लिए आपको ये डेफिनेशन एज it is लिखेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। तो इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती है? It is this principle contains principle of unity of command, मतलब एक सुपीरियर की कमांड को फॉलो करना, बहुत सारे सुपीरियर्स की बातों को नहीं, एक ही तरीके से कमांड आएगी, एक ही तरफ से रूल्स को फॉलो करने को कहा जाएगा, वो इस प्रिंसिपल को फॉलो करता है। अब बोल, अब, अब सवाल आएगा कि भैया ऐसा क्यों करते हैं? ऐसा इसलिए करते हैं कि जब बॉसेस के बीच में क्लैश ना हो, एक को बॉस बना दिए और बाकी लोगों को रूल फॉलो करना हो तो ईजी होगा। यूनिटी ऑफ कमांड का एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है पॉलिटिक्स में बीजेपी। बीजेपी लाइव एग्जाम्पल है यूनिटी ऑफ कमांड का। जैसे मोदी जी कहते हैं वैसे ही उनके अंदर के चिट्टू पिट्टू जितने भी पॉलिटिशियन हैं एक सुर में कहते हैं। तो अब यूनिटी ऑफ कमांड से एक प्रकार से एक बीजेपी भी एक ऑर्गेनाइजेशन ही है, वो काम करती राजनीतिक दल है, तो वो यूनिटी ऑफ कमांड का बहुत अच्छा एग्जाम्पल है मोदी जी और उनके पॉलिटिशियंस और एज पर एस जो फॉलोअर्स भी होते हैं एक सुर में बातें करते हैं, एक ही चीज़ों को कहते हैं। तो यूनिटी ऑफ कमांड से एक ऑर्गेनाइजेशन बहुत सुदृढ़ होता है और बहुत स्मूथ फंक्शनिंग हो जाती है। आगे बढ़ते हैं। Under this all activities are divided into units and sub units on the basis of division of labour and specialisation. किसको कौन सी काम की अच्छे से आता है उस हिसाब से चीज़ों को, एक्टिविटीज़ को डिवाइड किया जाता है। Basis of organisation is pyramidal, वही hierarchy में पिरामिडिकल होगा। उसका एग्जाम्पल ये है, जो पुलिस विभाग में होता है उसका एग्जाम्पल है ये। क्या है यहाँ पे कि सबसे पहले डीजीपी हो जाते हैं, डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस, फिर एडिशनल जीडीपी, फिर इंस्पेक्टर जनरल आईजीपी, फिर डिप्टी कमिश्नर ऑफ पुलिस, फिर सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस, फिर एडिशनल एसपी, फिर डीएसपी जो बनने की कोशिश करने वाले हैं, सातवें नंबर पर टारगेट रहेगा कई बच्चों का, फिर इंस्पेक्टर, फिर सब इंस्पेक्टर, हेड कांस्टेबल और फिर कांस्टेबल। ये हो गया। फिर उसके बाद क्या आता है, coordinates responsibility, coordinates responsibility and power at all level of the organisation, वही कोऑर्डिनेशन हो गई। अब देखते हैं कि कौन-कौन से प्रकार होते हैं hierarchy के, पद सोपान के कौन-कौन से प्रकार होते हैं। Finer and Sherwood have give four grounds और टाइप्स ऑफ hierarchy. तो जब कभी भी आप टाइप्स लें तो स्पेसिफिकली एम्फेसाइज करें थिंकर का कि किसने कौन सी चीज़ दिया था। तो टास्क बेस्ड hierarchy होती है, कार्यात्मक होती है, जिसमें वर्क को इंपॉर्टेंस दिया जाता है। Hierarchy का बेस जो होता है work, work directly related to rights and responsibility, जिसका जैसा काम रहता है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी उसी हिसाब से, बड़ा काम बड़ी responsibility, higher the level more important work and vice versa. ठीक है। फिर रैंक बेस्ड, प्रतिष्ठा बेस्ड पदसोपान होता है। इसमें position are arrange on certain predetermined reputations not work and responsibility. तो इसमें क्या कहते हैं, रैंक के बेसिस पे हो जाता है। तो ये मिलिट्री में ये बहुत फॉलो किया जाता है इसको मेनली, कि अब जैसे अपने मिलिट्री हो गई, आर्मी वाले हो गए, नेवी वाले, उसमें सबसे उनका ऑफिसर होगा, पुलिस में भी सबसे बड़ा डीजीपी हो जाता है, तो इनकी रैंक डिसाइड किया जाता है। फिर Hierarchy नाम, स्किल, कुशलता की, जिसमें जिसकी ज़्यादा स्किल रहेगी उस हिसाब से उसको काम और लेवल उसका हाई जाएगा पैरामेडिकल स्ट्रक्चर में। पे स्केल पेमेंट के बेसिस पे हो जाता है। तो ये होगा टाइप्स Hierarchy के। अब देखते हैं Hierarchy के इंपॉर्टेंस यानी merits. This principle integrate various unity of organization. Organization के बहुत सारे यूनिट्स होते हैं, उनको इकट्ठा करता है। एनकरेजमेंट ऑफ यूनिफॉर्मिटी, एकता लाता है, समानता लाता है। Makes possible delegation and decentralisation in organisation. सीधी बात है, डेलीगेशन और डिसेंट्रलाइजेशन बहुत आसान हो जाता है ऑर्गेनाइजेशन के अंदर में। Established systematic system of unity in communication in organisation. सीधी बात है, कम्युनिकेशन की चेन फिक्स हो जाती है कि किसको कैसे कम्युनिकेट करना है, तो कम्युनिकेशन आसान हो जाता है। डेलीगेशन क्या है, डिसेंट्रलाइजेशन क्या है, तो पिछले लेक्चर्स आप देख लीजिएगा। अब आगे बढ़ते हैं इसके डीमेरिट्स। एक और मेरिट है, it makes the way to implement unity of command in organisation. हाँ, मतलब Hierarchy आने से यूनिटी ऑफ कमांड बहुत आसान हो जाता है इंप्लीमेंट करना। अब वो आगे क्या है पूरे डिटेल में हम देखने ही वाले हैं यूनिटी ऑफ कमांड को। अब इसके डीमेरिट्स देख लेते हैं। Brings unnecessary delay in performance. सीधी बात है कि डिले हो जाता है क्योंकि कंट्रोल हाई अथॉरिटी के पास ज़्यादा होता है, स्मूथ फंक्शनिंग नहीं हो सकती। एनकरेज रेड टेपिज्म, सीधी बात है पेपर वर्क बहुत ज़्यादा बूस्ट हो जाता है तो रेड टेपिज्म हो जाएगा। फिर encourage strict rules which hampers the spirit of initiative. सीधी बात है कि जब कभी भी स्ट्रिक्ट रूल्स हो जाते हैं, नियम, तो इनिशिएट लेने की इच्छा नहीं रखते सबॉर्डिनेट्स या फिर लोअर लेवल्स वाले। उनको लगेगा कि यार इतने नियम कानून हम करें, हम अपना इनिशिएटिव लें भी तो ये तो सारा डिले ही हो जाएगा, तो क्या ही मतलब लेने से। Unsuitable for urgent and casual action. हर कोई भी ऑर्गेनाइजेशन जब बनता है कई बार आकस्मिक काम आ जाते हैं, अननेसेसरी एकदम से अर्जेंट काम आ जाता है, तो वहाँ पे ये चीज़ सूटेबल नहीं होती क्योंकि स्मूथ नहीं होता कि कोई भी उठ के काम कर ले। यहाँ पे रूल्स को ज़्यादा तवज्जो दी जाती है। तो, तो यहाँ पे हमने समझ ली पदसोपान को कि क्या बनेगा, Hierarchy से किस तरीके के क्वेश्चन बनेंगे वो एक बार मैं बता दे रहा हूँ। सबसे पहले तो थ्री मार्कर में बन जाएगा डिफाइन Hierarchy, फिर एक और थ्री मार्कर में क्वेश्चन बन जाएगा Hierarchy के टाइप्स बता दो, फिर फाइव मार्कर में क्वेश्चन बन जाएगा what do understand by hierarchy and write its types, फिर इलेवन मार्क में क्वेश्चन बन जाएगा what do understand by hierarchy, write its types and its merits and demerits, फिर एक और फाइव मार्कर में क्वेश्चन बन जाएगा what do understand by hierarchy and write its characteristics. तो ये होगा क्वेश्चंस। तो आने वाले लेक्चर में हम समझेंगे unity of command, span of control. इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी जो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया दे दिया जा।